इन चार ओरतों को नवरात्री का वर्त नहीं रखना चाहिए पती पर आता है भयंगर संकत चाहे कुछ भी हो जाए लेकिन एसी चार ओरतों को नवरात्री का वर्त बिल्कुल भी नहीं रखना चाहिए इन ओरतों को नवरात्रों में माता दुरुगा की पूजा भी नहीं करनी चाहिए मातारानी हो जाती है करोधित नमस्कार स्वागत है आप सभी का एक बात फिर से दोस्तों मातारानी की करपा प्राप्ति के लिए सच्ची सरदा से कॉमेंट बोक्स में जै मातादी अवश्य लिखें दोस्तों चाहे कुछ भी हो जाए लेकिन एसी चार महिलाएं नमरातरों का वर्त भूल के बिना रखें मातारानी एसी ओरतों से कभी खुस नहीं रहती अगर है तो उन्हें अवश्य ही बताईए सारद्य नमरातरी का प्रारंब आश्विन माह के शुक्रपक्स की प्रतिपदाती टीशे होता है उससे एक दिन पहले यानि अमावश्या को शभी पित्रगण विरा हो जाते हैं और फिर मादरुगा का आगवन होता है कलास स्थापना के साथ पूरे नो दिनों तक मादरुगा के नो स्वरुपों की पूजा की जाती है इस साल सारदी नवरात्रों का प्रारंब 6 सितंबर दिन सोवमार से होकर के 5 अक्टूबर दिन बुद्वार तक रहेगा इस साल मादरुगा हाती की सवारी पर प्रत्वी लोग पर पधारेंगी जिस दिन नवरात्री का प्रारम होता है उस दिन के नुसार माता अपने वाहन पर सवार होकर आती हैं जो अपने भक्तों को एक विशेश संकेत भी देता है दोस्तो सनातन हिंदु धर्म में प्रतेख वर्स में कई महत्वपन उत्सवें तोहार आते हैं इन्हें सास्त्रों में आध्यात्म परवक कहा जाता है प्रतेख दिवी देवता के लिए विशेश तियोहार और तिथिकार निरधारन किया गया है उन तिथियों पर उनका पूजन करने से हमें उस देवता का आसिरवात प्राफ होता है इनी में से एक महत्वपन तिवार है नवरात्री का तिवार सारद्य नवरात्री का हिंदु धर्म में बहुत अधिक महत्वपन होता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि कुछ महिलाएं ऐसी होती है जो मादुर्गा की पूजा ना करे तो ही अच्छा है मानिताओं के नुसार आज हम जिन महिलाओं की बात करने वाले हैं उन्हें नवरात्रों के वर्त से हमेशा ही दूर रहना चाहिए नहीं तो माता एसी औरतों से पूज़ित हो जाती है, साथ ही पती पर भी संकट आ जाये तो कोई बड़ी बात नहीं है उन महिलाओं में से पहली है तलाक सुधा महिलाएं दोस्तों आपको बता दें कि सास्तों के नुसार तलाक सुधा और और पूरुस दोनों को ही मादुरगा का वर्तन नहीं रखना चाहिए ऐसा करने से मादुरगा कभी खुश नहीं होती आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि साधी दो दिलों का दो आदमाओं का बंधन है और इस बंधन में आज जीवन यहां तक की साथ जन्मों तक के बंध के रहने का नियम बताया गया है नमबर दो पे है वेश्या एक वेश्या को नवरात्री का वर्द कभी नहीं रखना चाहिए यहां तक कि माता दुर्गा की पुजा पाथ भी उसको नहीं करना चाहिए ना ही उसको करवाचोत का वर्थ रखना चाहिए जब वेक्ति की आत्मा और शरीर दोनों की पवितरता खतम हो जाती है तो वह पापी हो जाता है पापी कहलाता है इसे वेक्ति का पुजा पाथ और व दोस्तो अगर आप किसी वर्त या पुजापाट को दिखावे के तोर पर करते हैं तो यह सास्त्रोक्त घोर पाप माना गया है एसा करने से आप देवी देवताओं का मजा के निवडाते बलकि आप उल्टे पाप के भागेदार भी बन जाते हैं और मादुरुगा भी एसे लो दोस्तों सास्त्रों में कहा गया है कि अगर आप बिमार हैं आपको कोई घातक बिमारी है तो आप इस वर्त से दूर रहें जैसे ही अगर वरत के कारण कष्ट में आए, अगर उसका स्वास्ते सही नहीं है, तो उसको वरत भी नहीं रखना चाहिए, ऐसे में अगर आप जबरदस्ती वरत रखते हैं, तकलिप सहते हैं, तो आपसे मातरानी कभी भी प्रसना नहीं होगी, नमबर पांच पे है अगर आपको बार बार गाली गलोश करने की आदत है तो जितना जल्दी हो सके आप इस आदक को छोड़ दीजिए वरत और पुजापाट करके मातारानी को प्रसंद करना है तो मुख से मिठे बोल बोलिए मुख से मिठे बोल ही निकलने जाइए अधिक कड़वे बोल मातास्तस्वति का अपमान करते हैं नमबर छै पे है ऐसे विवाहित जोड़े जिनकी लव मेरिज हुई है या कोट मेरिज हुई है लेकिन अगनी के साथ फेरे नहीं लिए हिंदू रिती रिवाजों के नुसार साधी नहीं हुई वह लोग भी नमरातरों की पूजा और वर्थ नहीं कर सकते साथ ही जो लोग सुबह सूर्य उदे की बाद तक सोय लेते हैं ऐसे लोगों को भी नमरातरी के वर्थ से दूर रहना चाहिए तो दोस्तों ऐसे लोगों को मतरानी की पूजा से वर्थ से हमेशा दूर ही रहना चाहिए अगर आप इन नेवों का उलंगन करते हैं तो आपका विवाहिक और आर्थिक जीवन संकट में पढ़ जाता है पती के जीवन में संकट आते हैं तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि आज की ये जानकारी भी आपको पसंद आई होगी अगर आई है तो वीडियो को लाइक करें सेर करें साथ ही हमारे चेनल को सबस्क्राइब करके बेल के बटन को अवसे दबाएं और कॉमेंट बॉक्स में जै माता दी लिखना बिलकुल ना भूले धन्युक्त